नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल टेक एंड टारगेट पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी को एक काफ़ी शानदार जॉब अपॉर्चुनिटी का अपडेट देने वाला हूं। तो दोस्तों मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ दोस्तों आज मैं अपने चैनल पर ऑलमोस्ट फाइव टू फोर डेज बाद वीडियो डाल रहा हूं। तो दोस्तों मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि दोस्तों मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। और दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि ये दोस्तों अपडेट आ चुका है Infosys की तरफ से। हाँ दोस्तों, Infosys hiring 2022, 21, 2019 बैच, इस बार दोस्तों सैलरी आपकी डिफर करने वाली है। दैट इज दोस्तों 9.5 एंड 6.25 LPA पैकेज तक की हायरिंग होने वाली है। हाँ दोस्तों, सिस्टम इंजीनियर रोल की भी हायरिंग ऑन गोइंग है, जैसा कि मैं आपको अपने चैनल पर दिखा देता हूं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो system engineer as well as operation executive, जिसका पैकेज दोस्तों एंट्री लेवल का होता है। और आप सभी बोलते हो कि सर पैकेज अच्छा नहीं है, बट इस बार मींस Infosys ने हायरिंग निकाल दी है। और आप सोच रहे होंगे कि सर हमने तो सिस्टम इंजीनियर में अप्लाई किया था, क्या हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं? तो दोस्तों मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, लास्ट टू मंथ्स या लास्ट या फिर लास्ट मंथ भी ये हायरिंग आई थी और काफी सारे कैंडिडेट्स ने दोनों हायरिंग में अप्लाई किया था, दोनों टेस्ट भी दिए थे एंड I know candidate जो दोनों में सेलेक्ट हुए थे। बट दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है यार, अगर आपके पास दोनों टेस्ट लिंक आते हैं प्लीज एक ही टेस्ट अच्छे से दीजिएगा। तो दोस्तों मैं आपको इस टेस्ट के बारे में बता देता हूं। It is our pleasure to inform you that Infosys will be conducting an off campus recruitment drive to hire engineering freshers from 2022 batch for specialist programmer and digital specialist engineer roles. We need your support in spreading this message to the interested students. Here are the more details about each role. दोस्तों एक है स्पेशलिस्ट प्रोग्रामर की रोल, यहाँ दोस्तों an entry role in the power programmer stream at Infosys. यहाँ दोस्तों आपको काफी कुछ सीखने को मिलता है, क्योंकि दोस्तों आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज पर काम करते हो, full stack capabilities, high complexity programming दोस्तों आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। और दोस्तों कंपेंसेशन पैकेज की बात करता हूं तो दोस्तों 9.5 LPA तक का पैकेज यहां से आप बड़ी आसानी से ग्रैब अप कर सकते हो। डिजिटल स्पेशलिस्ट इंजीनियर रोल की दोस्तों अगर मैं बात कर लेता हूं, this role requires full stack capabilities and skills like, यहाँ दोस्तों skills like artificial intelligence, automation, big data, cloud, cyber security, data consulting, digital commerce, interaction and marketing. यहाँ भी दोस्तों पैकेज आप 6.25 LPA तक का पैकेज बड़ी आसानी से ग्रैब अप कर दे, बड़ी आसानी से ग्रैब अप कर सकते हो। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बताऊंगा, साथ ही साथ ये भी बताऊंगा क्या ये हायरिंग जेन्युइन है या नहीं, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास इंस्टाग्राम पर मैसेजेस आए थे कि सर ये हायरिंग जेन्युइन है नहीं, है या नहीं। तो मैंने सभी को यही कहा था कि थोड़े टाइम का वेट रखिए, मैं आपको अपने चैनल पर अपडेट दूंगा। तो दोस्तों पहले मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिखा देता हूं। तो दोस्तों 2022 से 19 तक के एलिजिबल हैं। BE, BTech, ME, MTech, MSc वाले सभी एलिजिबल होने वाले हैं। ब्रांचेस दोस्तों यहाँ लिमिटेड कर दिया है क्योंकि दोस्तों यहाँ प्रोग्रामिंग काफी हाई लेवल पर आती है एंड बहुत सारे non CS students, maximum non CS students ऐसे होते हैं जो प्रोग्रामिंग नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों ये लिमिट कर दी है computer science, electronics and communication, electrical and electronics, electronics and telecommunication, information science, information technologies and mathematics and computing. बात करते हैं दोस्तों परसेंटेज क्राइटेरिया का। अगर दोस्तों आप गूगल पर भी परसेंटेज क्राइटेरिया का देखोगे तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपको सिस्टम इंजीनियर रोल का परसेंटेज क्राइटेरिया मिलने वाला है। और दोस्तों लास्ट टाइम मेरे एक फ्रेंड ने अप्लाई किया था जिसका परसेंट 60 के आसपास था। तो दोस्तों अगर आपका 60 या 60 से थोड़ा बिलो है तो अप्लाई करके देख लीजिएगा, क्योंकि नेट पर कहीं भी परसेंटेज क्राइटेरिया इन्होंने मेंशन नहीं कर रखा है। बाकी दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करते हैं, उससे पहले दोस्तों मैं आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म दिखा देता हूं। तो दोस्तों यहां अगर आप इस एप्लीकेशन फॉर्म का यूआरएल देखोगे तो दोस्तों साफ साफ लिख रखा है SP DSE role की हायरिंग है। दैट इज दोस्तों रोल मेंशन कर रखा है। अप्रैल मींस अप्रैल मंथ की हायरिंग होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आप infosys काफी ज्यादा हायरिंग कर रहा है, हर मंथ हायरिंग निकाल रहा है। तो दोस्तों यूआरएल में अभी आप देख सकते हो मेंशनड है, मंथ मेंशनड है। तो दोस्तों ये सिंपली फॉर्म है जैसा कि आपको सिस्टम इंजीनियर रोल का मिलता है। यहाँ दोस्तों आपको चेक इन करना है और एक्सेप्ट बटन पर क्लिक कर देना है। ये दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलने वाला है, पूरा का पूरा आपको फिल करना है। फिर दोस्तों आपको सभी डिटेल्स आपकी मेल पर आने वाली है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें आपका एक ऑनलाइन प्रोग्रामिंग टेस्ट होता है। अच्छे लेवल पर दोस्तों प्रोग्रामिंग क्वेश्चंस होते हैं। अगर दोस्तों आपको इसके बारे में इन डिटेल जानना है वो भी मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूं। फिर दोस्तों आपका एक टेक्निकल प्लस एचआर इंटरव्यू होता है और दोस्तों इसका इंटरव्यू कंपैरेटिवली बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। प्लीज इसको सिस्टम इंजीनियर रोल से कंपेयर मत कीजिएगा। बाकी बात करते हैं how to prepare in detailed syllabus. इसको प्रिपेयर कैसे करना है और इसका डिटेल्ड सिलेबस क्या है। We have already made a video on it, the link is given in description. In that video we have mentioned all the important topics that you need to prepare. हाँ दोस्तों, मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है how to prepare for DSE SP role. Already दोस्तों ये वीडियो 26,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स ने देख रखा है। जाकर दोस्तों इस वीडियो को देखिए, जानिए क्या अपडेटेड एग्जाम पैटर्न है, क्या सिलेबस है और कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है। दोस्तों इस 10 मिनट की वीडियो में मैंने सब कुछ इन डिटेल मेंशन कर रखा है। अगर आपका कोई डाउट होता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा, क्योंकि जब तक आपका कमेंट नहीं आएगा मुझे पता नहीं लगेगा आपका डाउट क्या है। साथ ही साथ यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो आप काफी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिस करने वाले हो फ्यूचर में, मैं बता रहा हूं, तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों लास्ट डेट इस एप्लीकेशन फॉर्म की है सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल 2022। और दोस्तों SP DSE role की जो लास्ट डेट है वो सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल है। और दोस्तों अगर आप सिस्टम इंजीनियर रोल के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो दोस्तों इसकी थर्ड ऑफ अप्रैल है। तो दोस्तों मेक श्योर आप दोनों में से किसी एक में तो जरूर अप्लाई करिएगा, क्योंकि क्राइटेरिया धीरे धीरे infosys भी रिड्यूस कर रहा है, बिकॉज उसको काफी अच्छे लेवल पर और काफी सारे स्टूडेंट्स की हायरिंग करनी है। तो मेक श्योर यार ये चांस मिस नहीं करना है। पैकेज काफी अच्छा है। प्रिपरेशन वीडियोस मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है। अगर आपको लगता है कि यार हमारे पास प्रिपरेशन का मटेरियल नहीं है, कहां से हमें प्रिपेयर करना है, वो भी दोस्तों आपको हमारे चैनल पर मिल रहा है। सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
इसके अलावा भी कुछ चाहिए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। साथ ही साथ हमारा telegram channel भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां हम स्टूडेंट से डायरेक्टली इंटरेक्ट करते हैं, वहां स्टूडेंट्स मैसेज भेजते हैं, एक दूसरे के डाउट सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों आप सभी के लिए काफी ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।